बिस्मिल्लारमान रहीम, वालकम तू दो वीडियो सेशन केंटो पॉब्लिशर्स तोड़े वीडियो सेशन केंटो पॉब्लिशर्स क्योंके दीज आर क्लोजली कनेक्टेड जितनी कॉंसेट आपके किताब में हैं, बुक में हैं, वर्क बुक में उनके सारी वर्कशीट्स और एक्टिविटीज महुजूद हैं अगर हमें जरुद पड़ी तो आप अपने पैरेंट्स की मदद से, अपने टीचर की मदद से, केंटो पॉब्लिशर्स के वेब साइट से, रिसोर्स बेग भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो प्यारे बच्चों आओ किताब की तरफ, प्यारे बच्चों आप लोगों ने लिविंग और नॉन लिविंग तिंक्स के बारे में पड़ा, आप लोगों ने एक्टिविडीज भी की और आप लोगों ने माइन कॉंसेट भी पड़ लिया, अभी बारी है, एक्सरसाइस की, और मुझे हस्ब तवक्को, आप लोगों से एक्सपेक्टेशन हैं, के आप ल तो, इसल्ड़ कंई तैए क्नीज घरिविया, और मुझे क्रूण इच ए लोगों पड़ा, आप लोगों से लगों ने इसका, अक्रिविग है, प्र लोगों ने मॉच्टों आप लोगों ने इसका, प्रडों ने म।बर को आफ लिविदन लोगों से एक्स्टेशना, आप फैसला करना है हाँ कलू मैं आपको देता हूँ आप लोगों ने जो फाइव करेक्टरिस्टिक्स पढ़ी थी लिविंग तिंग्स की वो देखें अगर यह फाइव करेक्टरिस्टिक्स कार में है तो यह लिविंग है और अगर कार में नहीं है तो यह नान लिविंग है क्या है था can move can breathe can eat can reproduce तो आप लोग फैसला करो चलते है next one की तरफ fallen leaves are non living living once non living then living यह नहीं fallen leaves जब पते जमीन पे पड़े हो जब यह दरक्त में ना हो तो यह नान living है या living है या पहले non living थे और अब living होगे तो लहाज इसमें एक option टीख है आप लोगों ने टिक करना है coming towards the third statement which of the following can breathe in tene pictures में से कौन सवाल आप breathing कर सकता है सांस ले सकता है तो बड़ा असान है you look into this and try to solve I am sure inshallah you will be doing it my dear students I am moving towards fourth statement and that is identify the natural thing अभी देखें बचें this is wall यह दिवार है यह टॉय है और यह समंदर का दर्या का पानी है अभी आप लोग मुझे बताओ कि कौन सा वाला नेचरल तिंग है यह खुद बखुद बिवार खुद बखुद बनी है अला ने बनाए है कि लोना खुद बखुद बना है या पानी खुद बखुद हमें मिला है तो बड़ा असाने आप लोग समझा गई होगी आप लोग इसको कर लो चलते हैं फिल स्ट्रेटमेंट की तरफ यू डू नाट मूव विन यू आर असलीप आर यू नान लिविंग लिविंग और बोथ जब आप सो रहे होते हैं तो उस वकत तो आप मूव नहीं करते हैं त चलते हैं प्यारे बच्चों पार्ड बी की तरफ और उसमें शॉर्ट क्वेस्टेंज हैं और बहुत आसान है और मुझे हैं कि आप लोग इनके जवाबात आप लोगों को खुद आएंगे और आप लोग खुद लेक लोगे अशीर वर्श मैंने बटा दिया ता करेक्टिस्टिक्स बता दी तहीं कि अगर यह वाले करेक्टिस्टिक्स यह निया करेक्रिक्रिक्स है तो लिविंग है अगर यह नहीन तो नहीन ए तो बड़ा अशार है ना लेट में आपको आपको आंस्टर आता है लिख लें see the next question diet chicks are non-living how जब एक बार चिक मर जाए चूजा मर जाए तो वो non-living है of course उसके ओपर characteristics apply करो क्या वो मुख कर सकता है मरने के बाद किया वो पी सकता है क्या वो का सकता है क्या वो सांस ले सकता है नहीं so you write these things in the answer of this question coming towards fourth one plants cannot move from one place to another why are they called living very good हमने तो movement की बात की ती यह के plants एक जगा को चोड़ के point A को चोड़ के point B तक तो नहीं जा सकते जब नहीं जा सकते तो living क्यों है living तो इसलिए है के बाकी जो living के characteristics है वो तो है यह नहीं यह एक जगा से चोड़ के दूसरी जगा नहीं जा सकते लेकिन अपनी जगा तो move कर सकते हैं यह का भी सकते हैं पी भी सकते हैं बढ़ते भी हैं grow भी करते हैं लहाजा plants are living things going to another one and there is very interesting one uh part c fill in the column with appropriate nature of the object प्यारे बच्चों देखें cloth first one is doing for you is done for you cloth जो है इसको किसने बनाया है main made है अभी rocks बताओ वो क्या है बच्चे that is natural okay शावाज uh elephants क्या है main made है या living है या natural है तो of course this is living elephant is living बाकि आपने करने बच्चे sun क्या है लोग क्या है people furniture क्या है soil क्या है leaf क्या है इसको आपने solve करना है और इस exercise के है last one के 8 number और आपके कितने होने चाहिए प्यारे बच्चों eight out of eight आप लोग उने eight बटा eight marks ले लिए प्यारे बच्चों well done I am proud of you inshallah see you in the next chapter allah حافظ कर दो ज़न you ओन क्यार्ण सेस्टी न। कर दो